Kitchen with Rehana में आपका इस्तकबाल है। आइए आज हम आपको बहुत ही हेल्दी लड्डू बनाना बताते हैं जो गुड़ और तिल से बनाए जाते हैं। जिसके लिए देखिए हमने ये गुड़ लिया है जो हमारा 200 ग्राम करीब है और ये हमने तिल लिए हैं, ये भी 200 ग्राम है और दो बाउल लिए हमने चने, भुने हुए चने हैं। ये देखिए और तिल को हमें रोस्ट कर लेना है। इस तरीके से हमें इनको एक फ्राई पैन में डाल के हल्की आंच पर चलाते हुए इनको रोस्ट कर लेना है। देखिए तिल हमारे रोस्ट हो चुके हैं, इनको ठंडा करने के बाद हम इनको ग्राइंड कर लेंगे। हमने एक जार में डाल लिया है और थोड़े से तिल हमने बचा लिए हैं ऊपर से डालने के लिए। ये देखिए इनको हमें बहुत ज़्यादा महीन नहीं करना है, बस इस तरीके से हमें इनको, ये देखिए थोड़ा सा दरदरा भी रहे और हो भी जाए। ये देखिए अब इसको एक हम बाउल में निकाल लेते हैं और इसमें दूसरे उसमें हम डालेंगे चने और इसको भी हमें थोड़ा सा दरदरा पाउडर बना लेना है, बहुत महीन पाउडर नहीं बनाना है। और दूसरी बार के भी हमने पीस लिया, यानी कि दोनों बाउल हमने चने पीस लिए हैं। और ये साबुत तिल जो हमने निकाल के रखे हुए थे, ये वो भी हम इसके अंदर मिला देंगे। और इसमें डाल देंगे ये थोड़े से काजू बादाम जिनको हमने कूट लिया था, ठीक है। और ये हमने गुड़ लिया है, इसको बारीक बारीक हमने कट कर लिया था, आप चाहें तो घिस भी सकते हैं इसको। देखिए और इस सबको इसमें हमने डाल दिया है। और डालने के बाद इसमें डालेंगे आधा टीस्पून इलायची का पाउडर और एक टीस्पून डालेंगे हम इसमें केवड़ा वाटर। इससे क्या होता है कि मिठाई के अंदर खुशबू बहुत अच्छी आती है। और इन सब चीज़ों को डालने के बाद अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है इस तरीके से। ये देखिए, आप चाहें तो गुड़ को मेल्ट करके भी डाल सकते हैं। हमने गुड़ को मेल्ट नहीं किया था, इसलिए हम इसमें थोड़ा सा मिल्क डाल रहे हैं इसको, यानी कि अच्छे से ये बंध जाएँ। देखिए इस तरीके से इसको थोड़ा मिल्क डालने के बाद इसको अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लीजिए और इसको बांध के देखिए। देखिए अब अच्छे से ये बंध रहे हैं, यानी कि आपके लड्डू बिल्कुल बनने के लिए तैयार हैं। और इनको आप अपने मनचाहे शेप में छोटे बड़े जैसे भी आपको लड्डू बनाने हो उस तरीके से आप इनको बना सकते हैं। और ये हमने थोड़े से पिस्ता काट के रखे हुए थे और उसको इस तरीके से हम इस पर लगा देंगे और एक पेपर बाउल में रख लेंगे। ये देखिए <clears throat> और इस तरीके से हमें सारे लड्डू तैयार कर लेने हैं और इसी तरीके से हमें ये पिस्ता लगाकर सर्व करना है। इस तरीके से आप ये लड्डू बनाकर देखिए, इंशाअल्लाह आपको बहुत पसंद आएंगे। खाने में बहुत मज़े के, बनाने में बहुत आसान, बहुत फ़ायदेमंद ये लड्डू होते हैं। हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल Kitchen with Rehana को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।